Second phase of Indian national movement या असर्टिव नेशनलिज्म, इसमें क्या क्वेश्चन आ सकते हैं आईसीएसई बोर्ड के टेंथ के एग्ज़ाम में, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। इसका डिटेल डिस्कशन लास्ट वीडियो में हम लोग कर चुके हैं, तो आपको समझ में आ गया होगा। इसमें हम क्वेश्चन आंसर समझेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं, जैसे क्वेश्चन इस तरह से कि name the viceroy responsible for the partition of Bengal. So हमको पता है he was Lord Curzon. Lord Curzon was responsible for the partition of Bengal. या why is October sixteenth nineteen hundred five important for the Indian history, because in on that date the partition came to effect. Bengal partition इसी दिन इफेक्ट में आया था। या बंगाल के लोगों का रिएक्शन क्या था पार्टीशन के अगेंस्ट, बंगाल पार्टीशन के अगेंस्ट। तो बंगाल पार्टीशन के अगेंस्ट बंगाल के लोगों का ये रिएक्शन था कि मासेस ने मूवमेंट किया, पब्लिक रोड पर आई और वंदे मातरम गाया गया, आमार सोनार बांग्ला गाया गया, रक्षाबंधन किया गया, गंगा स्नान किया गया और टाउन हॉल में बहुत बड़ी मीटिंग करी गई और लाखों की जो भीड़ थी वो एंटी ब्रिटिश सेंटिमेंट के साथ बंगाल पार्टीशन के अगेंस्ट पहली बार मोबिलाइज हुई थी। वंदे मातरम किसने कंपोज किया है, इस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पुटअप कर सकते हैं। बंकिम चंद्र चैटर्जी का है ये। और एंटी पार्टीशन मूवमेंट के दो लीडर्स के नाम बताइए, तो एंटी पार्टीशन मूवमेंट हो रहा है ये, तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी, कृष्ण कुमार मित्र, बहुत सारे लीडर्स थे, लेकिन आपको दो नेम लिखने हैं। तो कौन सा सॉन्ग रविन्द्रनाथ टैगोर ने बनाया था, अमार सोनार बांग्ला, ये जो सॉन्ग है ये रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसी मूवमेंट के लिए लिखा था। असर्टिव नेशनलिस्ट कौन थे, who were the assertive nationalist? So assertive nationalist वो लोग थे जो मॉडरेट्स की पॉलिसी से नाराज़ थे और जो बिल्कुल इमीडिएट स्वराज चाहते थे, वो होम रूल नहीं चाहते थे मॉडरेट्स की तरीके, तो इमीडिएट स्वराज का अटेनमेंट चाहते थे। वो न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की तरह डोमिनेंट स्टेटस नहीं चाहते थे, वो स्वराज की डिमांड कर रहे थे। वे तो इंडिपेंडेंस है बेसिकली, ये तो स्वराज इस तरह की डिमांड कर रहे थे। सो असर्टिव नेशनलिस्ट को ऐसा क्यों कहा जाता है कि वो असर्टिव नेशनलिस्ट हैं? वो असर्टिव नेशनलिस्ट हैं ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो उनकी पॉलिसीज़ मॉडरेट से बिल्कुल अलग हैं। वो स्वदेशी, स्वराज, नेशनल एजुकेशन, ये पॉलिसी, ये पॉलिटिकल टूल्स हैं उनके, और बाइकॉट इसके साथ में। और जो मॉडरेट्स हैं उनके पॉलिटिकल टूल परसुएशन, पटिशन ये है। तो बेसिकली प्रेयर, अब प्रेयर तो कोई नहीं करता, लेकिन परसुएशन एंड पटिशन यही तो उनके बेसिकली उनके टूल्स थे। तो बिल्कुल डिफरेंट थे, मॉडरेट से उनके पॉलिटिकल टूल्स बिल्कुल डिफरेंट थे। तो आपको तीन प्रोमिनेंट असर्टिव लीडर्स के नाम बताने हैं। ये सब क्वेश्चंस मैं बोल रहा हूँ जो पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो prominent assertive leaders, prominent assertive nationalist leader के नाम बताने हैं। बाल गंगाधर तिलक, जो ट्रायो फेमस है, लाल बाल पाल, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय एंड बिपिन चंद्र पॉल। तो ये असर्टिव नेशनलिस्ट लीडर हैं। अब जो असर्टिव नेशनलिस्ट लीडर हैं उनका बेसिकली एम क्या था, क्या चाहते थे वो? Immediate attainment of the Swaraj. वो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म नहीं चाहते थे, जैसे मॉडरेट्स क्या चाहते थे, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म चाहते थे, होम रूल चाहते थे, लेकिन जो असर्टिव नेशनलिस्ट थे वो इमीडिएट स्वराज चाहते थे।
तो उनका सोशल बेस क्या था? तो बेसिकली जो सोशल बेस असर्टिव नेशनलिस्ट का एक पॉजिटिव पॉइंट यही था कि तिलक ने 1893 और 1895 में शिवाजी महोत्सव और गणपति महोत्सव शुरू किया और जब ये शुरू हुआ है तो उससे पब्लिक से सीधा कनेक्शन उनका हो गया। तो यूथ, विमेन, ये सब indian national movement में अटैच हुआ। तो उनका सोशल बेस ये सारे लोग थे और एजुकेटेड मिडिल क्लास जो अब गवर्नमेंट जॉब में नहीं था वो भी सोशल बेस में काउंट किया जाने लगा। सो, क्या तरीके बेसिकली पॉलिटिकल टूल्स क्या थे डिस्कस हो चुके हैं। स्वदेशी एंड बाइकॉट उनके पॉलिटिकल टूल्स थे। असर्टिव Nationalism के राइज का रीज़न क्या था मैंने डिस्कस किया है लास्ट वीडियो में कि असर्टिव Nationalism के राइज का बेसिक रीज़न ये था कि मॉडरेट्स का फेलियर था और सही सिचुएशन को समझ लिया गया था कि Indian economic interest British economic interest से मैच नहीं करते हैं और साथ में ब्रिटिशर्स की जो इंडिया को इग्नोर करने की पॉलिसी थी कि फेमिन इतना बड़ा पड़ा हुआ जिसमें एक करोड़ कैजुअलिटी हो रही है और उस समय क्वीन का सिल्वर जुबली सेलिब्रेशन किया जा रहा है और वो भी इंडियन फेवर के लिए कुछ भी मनी स्पेंड नहीं किया जा रहा है, तो ये सब पब्लिक सेंटिमेंट को बहुत हर्ट करने वाली चीज़ें थी। Indian masses educated, Indian educated mass, इसके पहले कभी इंडियन एजुकेटेड मास जो है वो अगेंस्ट ब्रिटिश नहीं हुआ था। 1857 में भी नहीं हुआ था और 1885 में भी नहीं हुआ था जब कांग्रेस बनी थी। पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडियन एजुकेटेड पीपल जो इंग्लिश पढ़े हुए लोग हैं वो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ हो गए। क्यों, कब हो गए? बंगाल के पार्टीशन में, क्योंकि बंगाल के पार्टीशन में उनको पहली बार समझ में आया कि ये हमारे Nationalism की फीलिंग को हैम्पर करने का डेलिबरेट एफर्ट है, जानबूझकर किया जा रहा है। तो आपको दो इवेंट ऐसे लिस्ट करने हैं जो, जिन्होंने असर्टिव Nationalism को बूट अप किया। तो बेसिकली इंटरनेशनल इवेंट्स बताने हैं आपको। तो जापान ने जो बीट कर दिया रशिया को, रशिया को वॉर में हरा दिया जापान ने, ये इवेंट जो था ये ना, ये पूरे वर्ल्ड के जो दबा हुआ वर्ल्ड है, कॉलोनियल वर्ल्ड है, उसका सेंटिमेंट बूस्ट करने के लिए बहुत था। और इटली की फोर्सेस अबिसिनिया में हार गई थी, तो इटली और, और साथ में रशिया का हारना, ये बहुत बड़े दो बड़ी यूरोपियन पावर्स के डिफीट होना, इसने पूरे वर्ल्ड के जो सेंटिमेंट को बूस्ट कर दिया। अखबार तो हर तरफ चल रहे हैं, वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में तो अब अखबार हर लीडर का एक अखबार है, सबके पास एक अखबार है, जो छोटे लीडर हैं उनके पास भी अखबार है। तो अखबारों के माध्यम से ये बातें बहुत ज़्यादा पब्लिश हुई और लोगों के बीच में पहुँची। तो कर्जन की पॉलिसीज़ रिप्रेसिव थी, ऐसा आप कैसे शो कर पाएंगे? तो पहली बात तो ये है कि कर्जन ने जो 1898 में एक्ट बनाया था कि अगेंस्ट the British government कुछ भी बोलना ये ऑफेंस है, तो ये तो राइट टू फ्रीडम को कर्ब करने वाली चीज़ है कि आप अगेंस्ट the British government कुछ बोल ही नहीं सकते हैं, आपको जो कुछ बोलना है कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड से ही बोलेंगे। तो ये कर्जन की बेसिक पॉलिसी ये थी। और कैलकाटा कॉर्पोरेशन एक्ट जो कर्जन ने पास किया था 1899 में, उस कैलकाटा कॉर्पोरेशन एक्ट में ये बताया गया था कि आ, मतलब इस, उसको इस तरह से डिज़ाइन किया गया था कि इंडियन जो पार्टिसिपेशन है वो रिड्यूस हो जाए, ब्रिटिश पार्टिसिपेशन बढ़ जाए। कैलकाटा क्यों इंपॉर्टेंट है? कैलकाटा कैपिटल है उस समय, वहीं पर ब्रिटिशर्स रह रहे हैं, वहीं पर वो, वहीं से इंडिया को रूल कर रहे हैं वो, इसीलिए कैलकाटा कॉर्पोरेशन एक्ट, वहीं की म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन अगर उनके अगेंस्ट होगी तो वर्क ही नहीं कर पाएंगे। तो कर्जन ने डेलिबरेटली इंडियन यूनिवर्सिटीज़ को कर्ब किया, कैलकाटा कॉर्पोरेशन को कर्ब किया, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट लाया और साथ में ये एक्ट भी पास किया कि अगेंस्ट the British कोई भी आप right to freedom of expression ही एक तरीके से ख़त्म कर दिया। तो कर्जन की पॉलिसीज रिप्रेसिव थी, इस तरह से हमने प्रूफ कर दिया। तो आपको ये बताना है कि फेमिन्स के समय क्या एटीट्यूड था ब्रिटिशर्स का। तो अभी मैंने डिस्कस किया फेमिन जब हुए थे 1898 और 99 में, तो almost 1 crore 10 million Indians died on in that famine, और ब्रिटिशर्स का उसमें कोई भी इंटरेस्ट या कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी जो इंडियंस के फेवर में की गई हो। तो फादर ऑफ असर्टिव Nationalism किसको कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ असर्टिव Nationalism कहा जाता है। He was father of assertive nationalism. उन्होंने पहली बार महाराष्ट्र में पब्लिक से कनेक्शन किया और बड़े लेवल पर public connected, western liberal thought से कनेक्टेड पब्लिक, वेस्टर्न थॉट से connected, not liberal, western thought से कनेक्टेड पब्लिक जो है वो असर्टिव Nationalism की तरफ डाइवर्ट हुई। तो, तो बाल गंगाधर तिलक की दो बुक्स के नाम बताने हमको, तो गीता रहस्य और architect home of the Vedas. आप कहेंगे कि गीता रहस्य लिखने का टाइम कहाँ है उनके पास, जब उनको भेजा गया था मांडले जेल में तो जेल में खाली नहीं बैठे, बुक्स लिखते थे वो। तो गीता रहस्य और architect home of the Vedas, ये किताबें उन्होंने जेल में रहकर लिख डाली। हमारे जितने भी नेशनल लीडर्स हैं सबने जेलों में रहकर ही किताबें लिखी हैं, क्योंकि बाकी उनके पास समय नहीं रहता था। So father of revolutionary thought किसको कहा जाता है? तो father of revolutionary thought Bipin Chandra Pal है। Bipin Chandra Pal father of revolutionary thought है। बिपिन चंद्र पाल ने पहले तो ब्रह्म समाज ज्वाइन किया था, बाद में ये अमेरिका गए और अमेरिका में जाकर इन्होंने देखा और इंडिया में ये सोशल रिफॉर्म्स की बहुत डिमांड करते थे कि इंडियन एजुकेशन इस तरह से करी जाए कि सोशल रिफॉर्म्स हो। तो चूँकि ब्रह्म समाज से जुड़े हुए थे तो ये विडो रिमैरिज और साथ में विमेन अपलिफ्टमेंट के लिए रेवोल्यूशनरी आइडियाज़ देते थे, जो गवर्नमेंट डर रही थी। गवर्नमेंट तो 1857 से एक लेसन लेकर बैठी थी कि हमें इंडियन कस्टम्स में बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं करना है, और नहीं किया उन्होंने। शारदा एक्ट बड़ी मुश्किल से आया है, जो गर्ल्स की मैरिज की एज को बढ़ाया गया, ये बहुत लेट पास किया गया है। तो ब्रिटिशर्स तो डरे हुए थे कि हम इंडियन कस्टम्स में बिल्कुल बिल्कुल भी हस्तक्षेप ना करें, लेकिन अगर आपको इंडियन कस्टम में कुछ सुधार नहीं करने हैं तो इतना सारा फिर वेस्टर्न लिबरल थॉट में पढ़ा हुआ इंडियन फिर आपके साथ है क्यों? वो यही तो चाह रहा है कि आप सुधार करिए। तो इसीलिए बिपिन चंद्र पाल कंटिन्यू, इन्होंने ये कांग्रेस के भी मेंबर रहे और बाद में इन्होंने सोशल रिफॉर्म के लिए मांग की, और फिर जब कर्जन की पॉलिसीज़ इस तरह से रिप्रेसिव हुई तो बिपिन चंद्र पाल बिल्कुल रेवोल्यूशनरी थॉट लेकर आए, और बंगाल के तो ये रेवोल्यूशन, फादर ऑफ रेवोल्यूशन एक तरीके से थे, तो रेवोल्यूशनरी थॉट बिपिन चंद्र पाल का फेमस है।
तो आपको ये बताना है कि तिलक ने किस तरह से नेशनलिज्म की स्पिरिट इंडियंस में भरी। ये सब क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, मैं question, question by question discuss कर रहा हूँ। तो तिलक ने, पहली बात तो ये है कि तिलक ने अपना कनेक्शन मासेस से किया, और मासेस से कनेक्शन के दो एग्जाम्पल दिए गए कि एक शिवाजी महोत्सव और एक गणपति महोत्सव। आज भी आप देखते हैं गणपति महोत्सव अब तो पूरे इंडिया में मनाया जाता है, पूरे वर्ल्ड में बल्कि मनाया जाता है। तो ये सब तिलक ने शुरू किया है। और गणपति महोत्सव में लाखों की भीड़ सड़कों पर इकट्ठा करने का काम तिलक ने किया। तिलक इस इस रीज़न से, इस बहाने से इसको, इसका पॉलिटिकल यूज़ करना चाहते थे भीड़ का, तो उन्होंने ये गणपति महोत्सव हर साल मनाना शुरू किया, शिवाजी महोत्सव मनाना शुरू किया। उन्होंने ये दिखाया कि किस तरह से जो है शिवाजी नेशनल हीरो हैं और हमको शिवाजी की स्पिरिट में दोबारा काम करना है, और शिवाजी महाराष्ट्र को ही बिलोंग करते थे, इसलिए तिलक ने शिवाजी का ही कॉन्सेप्ट वहाँ से उठाया और इंडियन हिस्ट्री को, और चूँकि तिलक हिस्ट्री के भी बहुत जानकार थे तो इसीलिए, और indian national movement के जितने भी लीडर हैं वो सब हिस्ट्री के बड़े नॉलेजेबल लोग थे। नेहरू ने भी डिस्कवरी ऑफ इंडिया और glimpse of the world history लिखा है, आपको पता होगा। तो तिलक के अखबार कौन-कौन से थे? केसरी और मराठा, ये तिलक के अखबार थे। इनके by means of these newspaper Tilak ने अपने आइडियाज़ स्प्रेड किए और तिलक ने लाठी क्लब्स बनाए थे। तो जिस तरीके लाठी क्लब किस लिए? पब्लिक एक जगह इकट्ठी हो सके और इकट्ठी होने के बाद उसमें पैट्रियाटिक फीलिंग भरी जा सके। तो आज भी आप देखते हैं कि बहुत सारे स्वयं समाज सेवी संगठन हैं, स्वयंसेवी संगठन हैं। एक आरएसएस का भी एक एग्जाम्पल आप लीजिए कि ऑर्गेनाइजेशन इस तरह से होता है कि हमेशा राजनीतिक बात नहीं होती है। तो इस तरीके से कुछ तिलक ने चीज़ों को किया था। मैं कंपेयर नहीं कर रहा, वो बातें दोनों अलग-अलग हैं, आप, आप भी मत कंपेयर करिए, मैंने सिर्फ उदाहरण दिया है। तो राजनीति के साथ साथ समाज सुधार, सोशल वर्क तिलक का एक फेमस एजेंडा था। तो आपको ये बताना है कि तिलक ने कांग्रेस क्यों छोड़ दी। अब आरएसएस का मैंने इसलिए, इसलिए एग्जाम्पल लिया है कि तिलक भी नेशनल सिंबल्स का यूज़ कर रहे थे, कुछ कनेक्शन नहीं उनका आरएसएस से। तो अब तिलक नेशनल सिंबल्स का यूज़, तिलक जो है, तिलक ने कांग्रेस कब छोड़ दी? तिलक ने कांग्रेस छोड़ी नहीं, तिलक को कांग्रेस से निकाला गया। जो ये बात फिरोज शाह मेहता ने सूरत स्प्लिट में तिलक को कांग्रेस से निकाल दिया कि आप कांग्रेस के मेंबर लायक नहीं हैं, तो क्योंकि आपके थॉट ऐसे हैं जो कांग्रेस को और देश को बर्बाद कर देंगे। तो शिवाजी ने क्यों गणपति महोत्सव और शिवाजी महोत्सव को रिवाइव किया, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो शिवाजी ने, तिलक ने इसलिए रिवाइव किया ताकि वो मासेस से कनेक्शन कर सकें। तिलक, तिलक को तो गांधी जी का फोर रनर कहा जाता है, क्योंकि तिलक के वही आइडियाज़ थे जो गांधी जी के आइडियाज़ थे। बस ये है कि गांधी जी को ज़्यादा पब्लिक सपोर्ट मिल गया, गांधी जी फेवरेबली ऐसे समय में आए जब इंडिया की पब्लिक और पॉलिटिकली कॉन्शियस हो चुकी थी। तो आपको दो अचीवमेंट बताने हैं, असर्टिव नेशनलिस्ट के? पहला अचीवमेंट तो यही है कि बंगाल का पार्टीशन ब्रिटिशर्स को वापस लेना पड़ा, और दूसरा अचीवमेंट ये है कि पेट्रियाटिक फीलिंग से भरा हुआ एक पूरा कैडर जो indian national movement में पार्टिसिपेट करने के लिए, जो किसी लालच में नहीं है, जो सरकारी नौकरी भी नहीं चाहता, जो स्कूल भी नहीं पढ़ना चाहता, जो सिर्फ ये चाहता है कि indian national movement में पार्टिसिपेट करे, एक पूरा कैडर तैयार हो गया लाखों लोगों का, करोड़ों लोगों का। तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तिलक ने ये लाठी क्लब्स क्यों ऑर्गेनाइज किए थे? तो सेल्फ डिफेंस और पेट्रियाटिज्म की फीलिंग भरने के लिए तिलक ने ये लाठी क्लब्स ऑर्गेनाइज किए थे। तो असर्टिव नेशनलिस्ट की क्या फीलिंग थी और इन्होंने नॉन कॉपरेशन की पॉलिसी क्यों अडॉप्ट करी थी? तो असर्टिव नेशनलिस्ट ने नॉन कॉपरेशन की पॉलिसी इसलिए अडॉप्ट करी थी क्योंकि पहली बात तो उनके मन में ये कॉन्शियसनेस अच्छी तरह से आ गई थी कि जो ब्रिटेन के इकोनॉमिक इंटरेस्ट है और इंडिया के इकोनॉमिक इंटरेस्ट अलग-अलग हैं। वो नेशनल जो इंटरनेशनल इवेंट थे उनसे इंस्पिरेशन ले रहे थे। उनको ये बिल्कुल बात क्लियर हो गई थी कि मॉडरेट्स जो कुछ ले सकते हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स हैं, और कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स जो भी होंगे वो मैक्सिमम होम रूल दे सकते हैं, और होम रूल नहीं चाहिए उनको क्योंकि वो सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार थे। तिलक ने कहा था ना कि Swaraj is my birth right and I shall have it, तो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसको लेकर रहूँगा। तो स्वराज अगर जन्मसिद्ध अधिकार है तो उसके लिए सेक्रीफाइस देना पड़ेगा। तो अब वो, अब लीडर्स जो हैं वो सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हैं। जो स्टूडेंट हैं वो अंग्रेज़ों के स्कूल छोड़ रहे हैं, जिनको सरकारी नौकरी अभी तक लेने के लिए लोग परेशान थे, अब लोग इस्तीफा देकर आ रहे हैं। लाखों की संख्या में भारतीयों ने सरकारी नौकरियां छोड़ दी, वकीलों ने अपनी वकालत छोड़ दी। तो ये जो नॉन कॉपरेशन शुरू हुआ है ना, ये तिलक ने शुरू किया है। ये मासेस से जब कनेक्शन हुआ है तब ये बात शुरू हुई है। और ये जो असर्टिव Nationalism ने, नेशनलिस्ट ने ये पॉलिसी इसलिए अडॉप्ट करी, बेसिकली तो कर्जन की रिप्रेसिव पॉलिसीज़ थी, माहौल तैयार था, कर्जन की पॉलिसीज़ ने कारण दे दिया, और कर्जन की जो रिप्रेसिव पॉलिसीज़ थी वो भी बेसिक रीजन था, partition of Bengal basic reason था, और बाकी उनके अंडरस्टैंडिंग जो थी इंडियन पॉलिटिकल थॉट की, उसके बेस पर उन्होंने असर्टिव Nationalism अपनाया। तो तिलक के न्यूज़पेपर्स आपको बताने कौन-कौन से हैं, मराठा और केसरी, लेकिन मराठा मराठी में नहीं है, मराठा इंग्लिश में है और केसरी मराठी में है, ये आपको याद रखना है। तो अब लॉर्ड कर्जन ने क्या आर्ग्यूमेंट दिया था कि वाई we partition Bengal, हमने बंगाल का पार्टीशन क्यों किया है? लॉर्ड कर्जन का आर्ग्यूमेंट था कि एडमिनिस्ट्रेटिव डिफिकल्टी है, and Lord Curzon was stagnant to his attitude. तो कर्जन का स्टेटमेंट था कि partition of Bengal is a settled matter and whatever is settled cannot be unsettled. तो पार्टीशन ऑफ बंगाल सेटल हो चुका है और जो सेटल मैटर है वो अनसेटल नहीं हो सकता है। तो ये जो कर्जन का बिहेवियर, एक तरफ दूसरे लोग कुर्बानी देने को तैयार हैं, एक तरफ आप एक इंच भी झुकने को तैयार नहीं हैं, तो, तो माहौल तैयार हो ही जाएगा, बस यही हुआ। तो जो नेशनलिस्ट थे, जो असर्टिव नेशनलिस्ट थे, उनको यही लगा कि ये डेलिबरेट एफर्ट है हमारी फीलिंग्स को क्रश करने के लिए, और हम जिस चीज़ के लिए इतना ज़्यादा सेक्रीफाइस देने के लिए तैयार हैं, कर्जन तो एक इंच भी झुकने के लिए तैयार नहीं है। और कर्जन तो कांग्रेस के पीसफुल डिमाइस की तैयारी कर रहे थे। ये बोल रहे थे Congress is tottering to the full and I will prepare its peaceful demise, अपने मृत्यु की कगार पर है और मैं इसकी शांतिपूर्ण मौत में मदद करूँगा। तो लोगों का रिएक्शन कैसा था?
पार्टीशन ऑफ बंगाल के लिए। तो लोगों का रिएक्शन तो बहुत स्ट्रांग था, पब्लिक सड़कों पर थी, और बंकिम चंद्र चैटर्जी का पुराना जो सॉन्ग था वंदे मातरम वो सड़कों पर गाया गया, रविन्द्रनाथ टैगोर का जो सॉन्ग था अमार सोनार बांग्ला वो सड़कों पर गाया गया, और बंकिम चंद्र चैटर्जी का जो सॉन्ग है सन्यासी विद्रोह के समय गाया गया था और उसके बाद इतने साल बाद वो गाया गया। तो बेसिकली बंकिम चंद्र राइटर थे, लेकिन ये रेवोल्यूशनरी राइटर थे बंगाल के। तो बंकिम चंद्र के सन्यासी विद्रोह के उस आनंद मठ जो नावल है, जो उपन्यास है, उसके शुरुआत में ये लिखा हुआ है, तो वहाँ से ये लिया गया और उसके बाद ये सब सड़कों पे गाया गया। रक्षाबंधन हुआ, लोगों ने गंगा स्नान किया, टाउन हॉल में इतनी बड़ी मीटिंग हुई, स्वदेशी भंडार खोले गए, स्वराज की मांग करी गई और ये सब बाइकॉट किया गया। और बस बाइकॉट में अंतर ये था कि अभी कपड़े जलाए नहीं जा रहे थे, गांधी जी कपड़े जलवा भी देते थे अंग्रेज़ों के, अभी केवल उनको फेंका जा रहा था। तो बस यही अंतर है कि अंग्रेज़ों के कपड़े, गांधी जी का बेसिकली यही काम था कि बस हर स्टेशन पर उतरना और कितने कपड़े जलाएंगे आप अंग्रेज़ों के, ये हमको देखना है और फिर अगले स्टेशन पर चले जाना। तो अभी कोई कपड़े जलवा नहीं रहा था, अभी केवल इतना ही कर रहे थे कि आप ये ब्रिटिश कपड़े छोड़िए। और क्यों छोड़िए ये भी समझिए बात को। दादा भाई नौरोजी क्या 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 रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी में क्या समझाया उन्होंने कि ये अंग्रेजी कपड़े हैं, यही तो समस्या खड़ी कर रहे हैं, वहाँ की मिलों का बना जो माल है वही तो हमारे लिए प्रॉब्लम है, तो इस प्रॉब्लम को काटिए। तो ये स्वदेशी का जो आइडिया है ये वहाँ से आया है, ये कोई अभी नया डेवलप नहीं हुआ है। ये स्वदेशी का आइडिया तो बहुत, ये ये ये, ये स्वदेशी का आइडिया तो आर्य समाज ने डेवलप कर दिया था, ये दयानंद सरस्वती भी तो यही बात कह रहे थे। तो जो जो इकोनॉमिक नेशनलिज्म है इंडिया का वो अब सड़कों पर दिखाई पड़ रहा है और मॉडरेट्स ने उसको पटिशन्स के माध्यम से ब्रिटिशर्स को दिखाया है। तो अब जैसे जैसे पॉलिटिकल कैडर मिल रहा है वैसे वैसे सपोर्ट मिल रहा है। कितना भी काबिल आदमी, नेपोलियन अगर 200 साल पहले पैदा होता तो क्या नेपोलियन वो कर पाता जो उसने कर पाया? तो सिचुएशन भी तो होती है, किस सिचुएशन में कौन क्या कर रहा है। तो बात यह है। अगला क्वेश्चन पर आते हैं। तो with respect to the Surat split, आपको बताना है कि सूरत स्प्लिट के रेफरेंस में बताइए कि जो मॉडरेट्स हैं और जो असर, जो एसर्टिव्स हैं उनके आइडियाज़ में क्या डिफरेंस है। बेसिकली देखिए मॉडरेट्स क्या कह रहे हैं, पटिशन दीजिए, परसुएशन करिए और प्रेयर्स करिए। यही तो प्रेयर तो ये थोड़ा मजाक के सेंस में एक्सट्रीमिस्ट उनको कहते थे, एसर्टिव्स के लिए एक्सट्रीमिस्ट वर्ड भी पुरानी किताबों में यूज़ किया जाता था, अब उसको एसर्टिव्स करके लिखते हैं। तो ये जो असर्टिव्स हैं ये कह रहे थे कि आपकी ये थ्री पीस की पॉलिसी है, petition, persuasion and prayers, but इनकी पॉलिसी क्या है? इनकी पॉलिसी तो स्वदेशी की है, बाइकॉट की है, नेशनल एजुकेशन की है, नॉन कॉपरेशन की है। पैसिव रेजिस्टेंस कहने में भी ना दिक्कत थी, बोलते नॉन कॉपरेट करेंगे, हमको इमीडिएट स्वराज चाहिए, और वैसा नहीं जैसा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का है, हमको स्वराज वैसा चाहिए, हमको अंग्रेज नहीं चाहिए हिंदुस्तान में। तो बेसिकली ये जो चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें, लेकिन उनके पास वैसा कंस्ट्रक्टिव आइडिया नहीं था जैसा महात्मा गांधी के पास था आगे जा करके पब्लिक को मोटिवेट करने का। भीड़ उनके नियंत्रण में नहीं थी, गांधी जी के नियंत्रण में भीड़ थी। क्या आप ये समझ सकते हैं करोड़ों की भीड़, करोड़ों की भीड़ जो असहयोग आंदोलन में हिंदुस्तान में ब्रिटिश साम्राज्य की जड़ों को उखाड़ देने के लिए खड़ी हुई थी, गांधी के एक कॉल पर वो मूवमेंट खत्म हो गया। करोड़ों की भीड़ को बैठा देने की ताकत थी महात्मा गांधी में।
तो भीड़ को उकसा देना तो आसान काम है, भीड़ को बैठा देना बहुत डिफिकल्ट काम है। तो यही, यही राष्ट्रपिता की पावर है। तो सूरत स्प्लिट से क्या नुकसान हुआ? सूरत स्प्लिट से ये नुकसान हुआ कि कांग्रेस का जो असर्टिव ग्रुप है और कांग्रेस का जो मॉडरेट ग्रुप है वो अलग-अलग हो गया। कांग्रेस में डिवीजन पड़ गया। कांग्रेस ही सबसे बड़ी एक पार्टी थी और कांग्रेस सबसे बड़ा फोर्स था against the, against the British against the British colonial rule, और वही डिवाइड हो गया। जब वही डिवाइड हो गया तो इंडिया की जो पॉलिटिकल, पॉलिटिकल जो प्रेशर की जो पॉलिसी थी वही ख़त्म हो गई। और ये हुआ क्या, ये बंगाल मूवमेंट के बाद ज़्यादातर लीडर्स तो ये सब अलग-अलग चैनल्स में चले गए, ज़्यादातर को जेल भेज दिया गया। अरविंद घोष ने संन्यास ले लिया, पौंडीचेरी में जाकर संन्यासी हो गए। तो इस तरह से ये सूरत स्प्लिट फैटल रही, एक तरीके से घातक रही भारतीय राष्ट्रवाद के लिए। अब आपको ये बताना है कि ये जो अर्ली नेशनलिस्ट हैं और जो असर्टिव नेशनलिस्ट हैं उनके ऑब्जेक्टिव्स में क्या डिफरेंट है, डिफरेंस है और अचीवमेंट में क्या डिफरेंस है। तो देखिए ऑब्जेक्टिव्स तो बिल्कुल डिफरेंट है, क्योंकि अर्ली नेशनलिस्ट ये चाहते हैं कि इंडिया में होम रूल डेवलप हो। कैसा होम रूल? जैसा आयरलैंड में है, अच्छा ऑस्ट्रेलिया में है, जैसा न्यूजीलैंड में है। और जो असर्टिव नेशनलिस्ट हैं वो कह रहे हैं हमें इमीडिएट स्वराज चाहिए। तो अचीव ये, ये जो आइडिया है, बेसिक डिमांड है, वो तो अलग-अलग है। और अचीवमेंट क्या है? अर्ली नेशनलिस्ट का अचीवमेंट सिर्फ इतना है कि वो एक्सपेंडिचर कमीशन एक बनवा पाए, एक पब्लिक सर्विस कमीशन बनवा पाए, वाइसरायल काउंसिल का एक्सटेंशन करवा पाए, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के लिए उन्होंने ब्रिटिशर्स को प्रेशराइज कर दिया। लेकिन असर्टिव नेशनलिस्ट का सबसे बड़ा अचीवमेंट तो यही है कि उन्होंने अपनी फोर्स के का यूज़ करके बंगाल का पार्टीशन वापस ले लिया और इंडिया में एक पूरा का पूरा कैडर तैयार कर दिया जो सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हो। तो इंडिया के पॉलिटिकल मूवमेंट को सड़कों पर लाने का जो काम है वो असर्टिव नेशनलिस्ट ने किया है। तो अब आपको बताना है कि गांधी जी का फॉरेनर बाल गंगाधर तिलक को क्यों कहा जाता है। तो बाल गंगाधर तिलक गांधी जी के फॉरेनर इसलिए हैं क्योंकि गांधी जी की आइडियोलॉजी और बाल गंगाधर तिलक की आइडियोलॉजी में बहुत सारा सिमिलरिटी देखने को मिलती है। क्योंकि बाल गंगाधर तिलक ये कह रहे हैं कि जो स्वराज का आइडिया है वो यही गांधी जी का इंडिपेंडेंस के आइडिया से बहुत कुछ मिलता जुलता है। और बेसिक बात यह है कि बाल गंगाधर तिलक वो लीडर हैं जो पब्लिक से कनेक्शन रखते हैं। शिवाजी महोत्सव, गणपति महोत्सव की बार बार मैं बात कर रहा हूँ, पब्लिक से कनेक्शन गांधी जी भी रखते थे बहुत ज़्यादा, इतना पब्लिक कनेक्शन किसी का नहीं था जितना तिलक और गांधी का रहा indian national movement में। तो ये पब्लिक कनेक्शन होने की वजह से तिलक को गांधी का फॉरेनर कहा जाता है। आपको अब बताना है कि कौन से इवेंट हैं जिन्होंने असर्टिव Nationalism को बढ़ा दिया। तो ये डिस्कशन हो चुका है, लेकिन समझ लीजिए कर्जन की repressive policies number one, point number one, number two international events ऐसे हुए, और नंबर थ्री सही नेचर समझ समझने के साथ साथ इंडिया में पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस और असर्टिव Nationalism का जो लीडर्स तैयार थे वो सब सेक्रीफाइस करने के लिए, इसलिए ये चीज़ आ गई। अब आपको बताना है कि ये तिलक ने जो कहा था Swaraj is my birthright and I shall have it, ये तिलक क्या कहना चाहते थे? तो तिलक ये कहना चाहते थे कि हमें इमीडिएट स्वराज चाहिए, और इमीडिएट स्वराज का मतलब है we don't need foreigners, हमको ब्रिटिशर्स की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। और आप कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म में तो बिल्कुल भी इनका यकीन नहीं था। तो इसके अलावा अब हमें तीन बातें और डिस्कस करनी है इसमें। पहली बात तो तिलक के बारे में तो पूरा डिस्कशन हो ही चुका है, बिपिन चंद्र पाल और लाला लाजपत राय। तो बिपिन चंद्र पाल जो हैं वो इंडिया के फादर ऑफ Nationalism कहे जाते हैं, और बिपिन चंद्र पाल ने बंगाल के रिवोल्यूशनरी थॉट को आगे बढ़ाया। लाला लाजपत राय पर एक पिक्चर क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है एग्जाम में, तो उसको आपको समझना है कि लाला लाजपत राय बेसिकली ये इन्होंने कांग्रेस को ज्वाइन किया शुरू में, और कांग्रेस को ज्वाइन करने के बाद कर्जन की पॉलिसी के अगेंस्ट, जब कर्जन ने रिप्रेसिव पॉलिसीज अपनाई तो उसके अगेंस्ट इन्होंने वर्क करना शुरू किया और सड़कों पर वर्क किया इन्होंने, और साथ में इनको कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाए जाने की मांग हो रही थी सूरत स्प्लिट वाले जो, जो कांग्रेस का सेशन था, लेकिन इनको कांग्रेस से निकाल दिया गया। और जब कांग्रेस से निकाल दिया गया फिर इनको डिपोर्ट कर दिया गया अंडमान, और वहाँ पर ये कुछ साल रहे। और जब ये लौट कर आए हैं तो लौट कर आने के बाद इन्होंने वर्क किया, और जो वर्क किया वो लेबर्स के लिए किया, मतलब ये लेबर लीडर भी थे, क्योंकि 1920 में ये All India Trade Union Congress के पहले प्रेसिडेंट बनाए गए। और बाद में इन्होंने जब उसके साथ साथ इन्होंने मोतीलाल नेहरू और सी आर दास के साथ जो स्वराज पार्टी थी उसको भी ज्वाइन किया, और स्वराज पार्टी के ज्वाइन करने के बाद सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए इलेक्ट भी हुए। लेकिन इनके जो पॉलिटिकल थॉट थे, क्योंकि ये तो शेर पंजाब और असर्टिव थॉट के आदमी थे, तो इनको थॉट पसंद नहीं आए स्वराज पार्टी के, क्योंकि स्वराज पार्टी तो कॉन्स्टिट्यूशनल मीन्स अडॉप्ट कर रही थी, तो वो तरीके इनको पसंद नहीं आए। तो मोर और लेस वो तो मॉडरेट्स के रास्ते पर चल रहे थे स्वराज पार्टी के लोग, तो वो, वो इनको पसंद नहीं आए। और बाद में साइमन कमीशन के अगेंस्ट जो है प्रोटेस्ट करते हुए इन, इन पर लाठीचार्ज हुआ और इनकी डेथ हुई। तो लाजपत राय के बारे में आपसे ये सब क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि उनके क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस थे। तो लाजपत राय के बेसिकली कॉन्ट्रीब्यूशन यही है कि Indian Nationalism और इंडियन असर्टिव Nationalism को आगे बढ़ाया, और एजुकेशन के लिए इन्होंने बहुत सारा वर्क किया है। इनके जो अखबार हैं the call to the young India और इंग्लैंड्स डेट टू इंडिया, और साथ में वंदे मातरम नाम का जो अखबार है वो भी इन्होंने निकाला। तो इस तरह से लाजपत राय राइटर थे, पॉलिटिकल लीडर थे, और साथ में लाजपत राय ने मासेस को पेट्रियाटिक फीलिंग के लिए लगातार प्रमोट किया, पेट्रियाटिक फीलिंग के लिए लगातार प्रमोट किया, और साथ में ऐसे काम किए कि इंडियन जो यूथ है उसको बहुत ज़्यादा करेज मिला। भगत सिंह लाजपत राय से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। तो that was all discussion. Thank you very much.